Hello students, welcome to D chemistry classes. Video के प्रीवियस पार्ट में आपने तीन compounds के नॉमेनक्लेचर सीखे थे। इसमें आपका एल्केन था, एल्कीन था एंड एल्काइन था। अब हम जानेंगे कि हेलो एल्केन्स जो हैं, जिसमें हैलोजन एटम अटैच होता है, उनका नॉमेनक्लेचर कैसे करते हैं, उनका IUPAC कैसे करते हैं। तो इसमें सबसे पहला एग्जाम्पल है C S three C L. हमने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि सबसे पहले कंपाउंड को देखकर उसमें number of carbon atom count करते हैं। तो यहाँ पर नंबर ऑफ carbon एटम कितने हैं देख सकते हैं, यहाँ पे एक ही carbon एटम है, ठीक है, वन carbon एटम है। तो यहाँ पर एक carbon एटम है तो उसको हम मेंशन कर लेते हैं। नंबर ऑफ carbon एटम कितने हैं, वन है। वन के लिए जो रूट वर्ड वाली टेबल है इसमें देखिए सी वन होता है, सी वन के लिए मैथ लिखते हैं। इसके बाद में यहाँ पर जो फंक्शनल ग्रुप है, सेकेंड आपका जो इसमें वर्क है वो फंक्शनल ग्रुप को आइडेंटिफाई करना है। carbon की काउंटिंग के बाद में फंक्शनल ग्रुप, फंक्शनल ग्रुप आपका इधर से देखेंगे, यहाँ पे सी एल है, सी एल को लिखते हैं क्लोरो। तो यहाँ पर क्लोरो जो है वो आपका क्या है, प्रीफिक्स है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप का प्रीफिक्स लिखा जाएगा, प्रीफिक्स ऑफ फंक्शनल ग्रुप यानी कि सी एल क्या होता है इसका, क्लोरो। और इसकी जो पोजीशन है, देखिए एक ही carbon है इसमें, तो लिखना ज़रूरी है, मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था पोजीशंस को ज़रूर मेंशन करें। तो पोजीशन ऑफ सी एल क्या है, या location of C L, location भी इसको चाहे लिख सकते हैं, वन है क्योंकि एक ही carbon है। अब इसमें एक काम और रह गया है कि ये देखना है कि जो carbon है उसकी वैलेंसी कैसे सेटिस्फाइड है, सैचुरेटेड है या अनसैचुरेटेड है। यहाँ पर जो carbon है इसको अगर हम बनाना चाहें तो उसमें देखिए तीन हाइड्रोजन है, एक क्लोरीन है, तो carbon carbon इसमें सिंगल बॉन्ड ही हो सकता है, यानी कि एल्केन हो सकता है। तो एल्केन के लिए जो सफिक्स है वो आपका एन होता है, यहाँ पे लिखेंगे सफिक्स ऑफ एल्केन, क्योंकि ये आपका एल्केन है, ठीक है, ये जो चैन है ये एल्केन है, इसमें कोई भी डबल बॉन्ड नहीं है, तो ये हो जाएगा एन। अब इन सभी को हम क्या करेंगे, कंबाइंड करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये ऊपर वाला जो फॉर्मूला है इसमें प्रीफिक्स, प्रीफिक्स आपका क्या है, क्लोरो, और जो प्रीफिक्स और सफिक्स है उनको पोजीशंस के साथ भी लिखना होता है। यहाँ पर पोजीशन इसकी वन है, तो यहाँ सबसे पहले लिखा जाएगा वन, उसके बाद फिर हाइफन लगेगा, क्योंकि मैंने बताया था कि वर्ड एंड न्यूमेरिक के बीच में एक आप हाइफन लगाएंगे, वन क्लोरो ये आपका प्रीफिक्स हो गया। यहाँ से रूट वर्ड क्या है, सी वन के लिए मेथ लिखते हैं, तो यहाँ आएगा प्लस मेथ एंड जो सफिक्स है इसका ये एन है, तो यहाँ पर एन हो गया है। अब ये देखिए यहाँ पर ये जो प्लस है इनको हम थोड़ा चेंज कर देते हैं। इसको जब कंबाइंड करेंगे तो यहाँ क्या आएगा, वन क्लोरो मीथेन, ये इसका IUPAC हो गया। ठीक है, बहुत आसान है, वन क्लोरो मीथेन। तो इस तरह से करते हैं। देखिए जो जब आप ये चीज़ सीख जाएंगे तो चाहें तो इसको नहीं लिख सकते हैं, सीधे यहाँ आ सकते हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, इतना सारा वर्क आपको नहीं करना होता है, बट आप समझ जाएं बेटर, इसलिए मैं कर रहा हूँ। यहाँ पे ये सीधे आपको मेंशन करना होता है। नेक्स्ट एक और एग्जांपल लेके इसको देखते हैं। C S three C S two B R, इस बार हमने फंक्शनल ग्रुप चेंज कर दिया है। सबसे पहला जो वर्क है आपका वो क्या है, नंबर ऑफ carbon एटम्स की काउंटिंग करना। तो यहाँ पर देखिए काउंटिंग हमेशा उस साइड से करिएगा जिस साइड आपका फंक्शनल ग्रुप सबसे नज़दीक पड़े, यानी कि ऐसे carbon से करिएगा जो carbon आपका फंक्शनल ग्रुप से अटैच हो। यहाँ पर ब्रोमीन जो है ये क्या है, फंक्शनल ग्रुप है। यहाँ से स्टार्ट करेंगे वन एंड टू, ठीक है, तो दो carbon हैं, तो नंबर ऑफ carbon जब टू होता है, मैं इसको डायरेक्ट लिख रहा हूँ, सी टू होता है तो उसके लिए क्या लिखते हैं, जब carbon आपका टू होता है तो उसके लिए आता है एथ। ठीक है, प्रीफिक्स यहाँ पे ये जो बी आर है इसका प्रीफिक्स ही होगा, तो यहाँ पर प्रीफिक्स ऑफ बी आर यानी कि ब्रोमीन, ये क्या लिखा जाता है, ब्रो, ब्रोमो। इसकी पोजीशन लिखेंगे, पोजीशन ऑफ बी आर ये हो जाएगी वन, क्योंकि यहाँ पर ये इस carbon से जुड़ा है। अभी देखिए यहाँ पर मैटर नहीं करता था ये क्या है, बट यहाँ पर मैटर करेगा क्योंकि इसमें दो carbon है, इसमें टू नहीं हो सकता, यहाँ पे वन होगा क्योंकि ये इस carbon से जुड़ा हुआ है। ब्रोमीन जिस carbon से जुड़ा है उसको जितना नंबर मिला है वही उसकी पोजीशन होती है, तो यहाँ पर हो जाएगा वन। अब हम क्या करेंगे, ये देखेंगे कि जितने भी carbon इसमें हैं उसमें से कोई ऐसा carbon तो नहीं है जो carbon carbon डबल बॉन्ड यानी कि इस तरह से, या फिर carbon carbon ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ा हो। ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है इसमें, देख सकते हैं बिल्कुल सारे के सारे इसमें सिंगल बॉन्ड ही हैं। तो जब सारे सिंगल बॉन्ड हैं तो एल्केन आता है, तो यहाँ एल्केन का सफिक्स लिखा जाता है, तो सफिक्स ऑफ एल्केन ये क्या आएगा, इसको हम लिखते हैं एन। टेबल में जाइए, सेकेंड टेबल में यहाँ पे एल्केन के लिए एन लिखा जाता है सफिक्स में, यानी कि बाद में। अब हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे prefix, root word and suffix, इनको देखेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे, सबको हम कंबाइन करेंगे। सबसे पहले प्रीफिक्स लिखेंगे। प्रीफिक्स में आपका ब्रोमो एंड इसकी पोजीशन, यानी कि इसका नेम आएगा वन, उसके बाद में ब्रोमो, फिर उसके बाद में जो आपका रूट वर्ड है, रूट वर्ड क्या है, सी टू था यहाँ पे, तो यहाँ हो जाएगा एथ प्लस एन, यानी कि इसमें एन जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा ईथेन। देखिए चाहें तो इसको आप तोड़ के पहले लिख सकते हैं, उसके बाद में कंबाइन कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट लिख सकते हैं, दोनों ही बेटर हैं। तो ये आपका इस तरह से होगा। इसमें दो carbon थे। एक और एग्जांपल लेते हैं, C S three C H C S three. देखिए यहाँ पर थोड़ा सा हमने चेंज भी किया है, नंबर ऑफ carbon एटम भी आपके ज़्यादा हैं और यहाँ पर सी एल की पोजीशन भी डिफरेंट है। अब देखिए carbon की सबसे पहला काम है हमारा carbon की काउंटिंग करना। तो चाहे आप इधर से करें या इधर से करें, दोनों तरफ से ये जो carbon है आपका जिससे सी एल जुड़ा है ये सेकेंड पोजीशन पर ही आएगा, इसको दो ही नंबर मिलेंगे। तो यहाँ से दोनों आपके जो रास्ते हैं वो सही हैं, one two and three, second position पे आया। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें नंबर ऑफ carbon एटम जितने भी हैं वो मेंशन कर लीजिए, कितने हैं, थ्री हैं। तो सी थ्री को इसमें देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, प्रोप, तो यहाँ हो जाएगा सी थ्री से प्रोप। उसके बाद में फंक्शनल ग्रुप का जो प्रीफिक्स है वो क्या होगा, प्रीफिक्स यहाँ हो जाएगा क्लोरो। इसकी पोजीशन क्या है, position of C L, functional group की पोजीशन क्या है, देखिए यहाँ पे सेकेंड carbon से जुड़ा है तो यहाँ हो जाएगा टू, ठीक है। ऐसे ही एक चीज़ और इसमें है, इसमें देखना ये है कि carbon carbon जो आपका है उसमें डबल या ट्रिपल बॉन्ड तो नहीं आया है, जितने भी इसमें carbon carbon है सारे के सारे सिंगल बॉन्ड के थ्रू ही जुड़े हुए हैं। यहाँ पे डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड नहीं मेंशन है, इसका मतलब ये आपका क्या है, एल्केन सीरीज़ का है। तो एल्केन के लिए यहाँ पर लास्ट में हम क्या करेंगे, सफिक्स जोड़ते हैं, और ये जो सफिक्स है ये एल्केन के लिए होता है जिसमें carbon की जो वैलेंसी है वो सिंगल बॉन्ड के थ्रू अटैच होती है, तो उसमें एन जोड़ेंगे। अब आइए इस फॉर्मूले को देखिए, इसमें प्रीफिक्स, सबसे पहले प्रीफिक्स क्या है आपका, क्लोरो है। क्लोरो को उसकी पोजीशन के साथ मेंशन करना जरूरी है, तो यहाँ उसकी पोजीशन सबसे पहले लिखेंगे, यहाँ हो जाएगा टू, उसके बाद क्लोरो। नेक्स्ट आपका हो जाएगा रूट वर्ड। रूट वर्ड में आपका सी थ्री है, सी थ्री के लिए क्या है, प्रोप है, तो यहाँ पे लिखेंगे प्रोप।
उसके बाद में यहाँ पर सफिक्स क्या है, सफिक्स में देखिए यहाँ पे पोजीशन इसमें नहीं लिखेंगे क्योंकि ये आपका नॉर्मल सीरीज है, एल्केन है, तो यहाँ एन जोड़ेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्रोपेन। ये आपका फाइनल IUPAC नेम हो गया। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम देखेंगे अभी तक जो भी हमने डिस्कस किए हैं आपको नॉमेनक्लेचर या IUPAC, उसमें केवल एक ही फंक्शनल ग्रुप होता था, ठीक है। अब हम ऐसे कंपाउंड लेंगे जिसमें दो, तीन, चार इस तरह के फंक्शनल ग्रुप होंगे, उनको हम IUPAC में नॉमेनक्लेट करेंगे। तो उसमें पहला एग्जाम्पल हम देखते हैं, <clears throat> एग्जाम्पल नंबर फोर, C S three C H C H C S three, यहाँ पर भी सी एल एंड यहाँ पर भी सी एल, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दो सी एल आए हैं। अभी तक जो भी आपने कंपाउंड देखे हैं उनमें सब में क्या होता था, एक ही फंक्शनल ग्रुप होता था। यहाँ सेम फंक्शनल ग्रुप है और क्या है, ये डिफरेंट पोजीशन पर है। तो हम क्या करेंगे, इसमें सबसे पहला काम जो है carbon की काउंटिंग करना, वो काउंटिंग कर लेते हैं। यहाँ चाहें जिस तरफ से आप काउंटिंग करें दोनों तरफ से सही है। थ्री एंड फोर, यानी कि जो carbon एटम्स हैं इसमें कितने हैं, फोर हैं, सी फोर। तो इसके लिए क्या होगा, सी फोर के लिए टेबल में आइए, सी फोर के लिए क्या लिखते हैं, ब्यूट, ठीक है। ऐसे ही इसमें जो आपके प्रीफिक्स हैं, प्रीफिक्स ऑफ सी एल क्या लिखा जाता है, क्लोरो, ठीक है। इसमें और एक चीज़ बढ़ जाएगी, पोजीशंस देखेंगे यहाँ पे, क्योंकि दो सी एल हैं आपके पास, कौन कौन सी पोजीशन है, एक टू है और एक थ्री है, ठीक है। टू कॉमा थ्री दोनों लिख लिया। उसके बाद में ये इसमें कोई भी carbon carbon डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड इस तरह का कोई भी टर्म मेंशन नहीं है, यानी कि ये एल्केन है, तो यहाँ हो जाएगा सफिक्स ऑफ एल्केन, ये एन हो गया। अब हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर दो बार रिपीट हुआ है, ध्यान रखिएगा इसमें जो रिपीटिशन है वो दो बार आया है। यहाँ पर लिखा जाएगा रिपीटिशन जब दो बार आता है तो दो बार के लिए यहाँ पर डाई यूज़ करते हैं। तो यहाँ देखिएगा हम क्या क्या करने वाले हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, प्रीफिक्स लिखेंगे। प्रीफिक्स हमारा क्या है, क्लोरो है। क्लोरो की पोजीशंस दो हैं। देखिए जब दोनों आपके सेम ग्रुप होते हैं तो दोनों पोजीशंस को कॉमा करके एक साथ लिख लेते हैं। कॉमा करके इसलिए लिखते हैं क्योंकि न्यूमेरिक एंड न्यूमेरिक जो जब आता है कंटिन्यू तो उसके बीच में एक कॉमा लगा देते हैं। तो यहाँ पर लिखा जाएगा टू, पहले इसको हम एडिशन मैनर में दिखाते हैं, देन उसके बाद फाइनल ऐड करेंगे टू कॉमा थ्री, ठीक है। उसके बाद हाइफन लगेगा। फिर उसके बाद देखिए ये आपका सी एल जो है वो टू टाइम्स इसमें रिपीट हुआ है, टू टाइम्स रिपीट हुआ, इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर डाई हो जाएगा, डाई, उसके बाद में क्लोरो, ये इतना आपका क्या हो गया, प्रीफिक्स हो गया। अब उसके बाद में क्या आएगा, प्लस, प्लस यहाँ आपका रूट वर्ड क्या है, सी फोर था, सी फोर में आपका हो जाएगा ब्यूट, प्लस यहाँ सफिक्स जो है आपका क्या हो जाएगा, एन, क्योंकि एल्केन था यहाँ पर। अब इन टर्म्स को क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे, तो यहाँ पर फाइनल जो नेम आएगा वो इस तरह से आएगा, two comma three di chloro butane, ये आपका फाइनल IUPAC हो गया। देखिए इसमें two comma three and di दो चीज़ें नई आ गई। तो इस तरह से इनका करते हैं। कब करते हैं, जब आपका एक फंक्शनल ग्रुप दो, दो बार रिपीट हो तो दोनों पोजीशंस को मेंशन करते हैं। कभी-कभी क्या होता है, ये सेम carbon से लगा होता है, तो अब एग्जांपल हम ऐसा देखेंगे जिसमें एक ही carbon से लगा हो, जैसे आपका ये है C S three, C S three. देखिए दोनों आपके जो सी एल हैं वो एक ही carbon से जुड़े हैं। सबसे पहला जो काम होता था क्या होता था, नंबर ऑफ carbon एटम्स की काउंटिंग करना। तो यहाँ भी हम काउंटिंग कर लेंगे, चाहे इधर से करिए या इधर से करिए। ये जो आपका carbon है जिससे सी एल जुड़े हैं, ये दोनों तरफ से सेम पोजीशन पे पड़ रहा है, तो इसमें दोनों ही तरीके सही हैं, लेफ्ट से करें या राइट से करें। नंबर ऑफ carbon एटम आपको कितना मिला, इसमें थ्री मिला। तो सी थ्री के लिए क्या होता है, सी थ्री के लिए रूट वर्ड प्रोब होता है, यहाँ से देखेंगे सी थ्री से प्रोब, क्योंकि तीन carbon एटम थे इसमें। अब इसमें जो फंक्शनल ग्रुप है उसका प्रीफिक्स लिखेंगे, क्योंकि प्रीफिक्स ही होता है इसका। प्रीफिक्स ऑफ सी एल क्या है, ये आपका हो जाएगा क्लोरो, ठीक है। उसके बाद में इसमें कोई भी carbon carbon डबल बॉन्ड नहीं आया है। और एक चीज़ और है, इसमें पोजीशंस भी मेंशन करनी है, पोजीशंस ऑफ सी एल, ये क्या हो जाएगा, देखिए सेम पोजीशन है, सेम पोजीशन है, इसमें सेकेंड पोजीशन पर यानी कि टू जिस पर लिखा है उस carbon से दोनों लगे हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए दो को दो बार लिखेंगे, बीच में कॉमा लगाएंगे, टू कॉमा टू, ठीक है। जैसे यहाँ पर क्या था, यहाँ पर डिफरेंट था टू थ्री, तो यहाँ टू कॉमा थ्री लिखा गया। यहाँ पर सेम है, इस, इस क्लोरीन की भी टू है और इस क्लोरीन की भी टू है, तो यहाँ लिखा टू कॉमा टू। यहाँ क्या था, इस क्लोरीन की टू थी, इस क्लोरीन की थ्री थी, तो इसको हमने टू लिखा था, इसको हमने थ्री लिखा था। तो यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है, बाकी सेम ही है। नेक्स्ट आपका होगा सफिक्स ऑफ एल्केन, यहाँ हो जाएगा एन। अब इस फॉर्मूले से हम आएंगे, देखेंगे, यहाँ सबसे पहले पोजीशन मेंशन करेंगे टू कामा टू, ठीक है, हाइफन लगाएंगे, दो बार रिपीट हुआ है सेम फंक्शनल ग्रुप, तो यहाँ क्या हो जाएगा, डाई हो जाएगा। ऐसे ही तीन अगर आता, चार आता, पाँच आता, उसी तरह से ट्राई टेट्रा इस तरह से सब होता चला जाता है। तो यहाँ हो गया टू कामा टू डाई, उसके बाद प्लस आगे आपका रूट वर्ड, रूट वर्ड क्या है, सी थ्री, सी थ्री का मतलब यहाँ पर, अरे एक चीज़ और इसमें है, यहाँ पर क्लोरो भी लिखना होगा क्योंकि जो डाई है वो क्लोरो है, क्लोरो दो बार रिपीट हुआ है। उसके बाद में क्या है, प्रोप है और फिर आपका एन है, इनके बीच में आपका प्लस का भी साइन लगेगा। अब इन तीनों को अगर हम कंबाइंड कर देते हैं तो यहाँ क्या आ जाएगा, two comma two di chloro propane, ठीक है। ये देखिए बहुत आसान है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, इसको नोट कर लीजिए फटाफट। नेक्स्ट जो है हमारा, नेक्स्ट अब हम डिस्कस करेंगे एल्कोहल्स। तो अब हम यहाँ पर ये देखेंगे कि जो एल्कोहल्स हैं आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड, उनका IUPAC या Nomenclature कैसे करते हैं। एल्कोहल्स के लिए मैंने आपको पहचानने का तरीका बताया था। एल्कोहल्स में कंपाउंड में OH ज़रूर होता है, OH जहाँ भी आपको दिखे तुरंत समझ जाइएगा ये आपका एल्कोहल सीरीज़ का कंपाउंड है। उसको हम प्रीफिक्स में हाइड्रोक्सी, सफिक्स में ऑल लिखते हैं। यहाँ पे देखिए दोनों आपके प्रेजेंट हैं, तो यहाँ पर दो नेम्स आपके हो सकते हैं। तो यहाँ देखिएगा कैसे इनको हम यूज़ करते हैं, एग्जाम्पल्स के थ्रू इनको भी हम समझेंगे। इसमें पहला एग्जाम्पल है, जैसे आपका ये है C S three O H. सबसे पहला काम हमारा क्या होता था, नंबर ऑफ carbon एटम की काउंटिंग करना। carbon एटम कितने हैं इसमें, वन है, एक carbon है तो एक carbon के लिए क्या लिखते हैं, रूट वर्ड सी वन जब होता है तो उसके लिए लिखा जाता है मेथ, ठीक है। और इसमें जो हाइड्रोक्सी ग्रुप है, फंक्शनल ग्रुप क्या है, ओ एच। तो इसके दो टर्म्स हैं, प्रीफिक्स ओ एच क्या है, ये हाइड्रोक्सी है और इसका सफिक्स भी है। इसमें दो नेम हम मेंशन करेंगे, दोनों में से कोई एक आप लिख सकते हैं, दोनों ही सही हैं। इसका ऑल होता है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसकी पोजीशन भी देख लेते हैं। पोजीशन इसकी क्या है, वन है, ठीक है। एन भी इसमें जुड़ेगा। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आनी है यहाँ पर, क्योंकि carbon की जो वैलेंसी है वो सिंगल बॉन्ड के थ्रू अटैच है। तो यहाँ पर सफिक्स जो आपका एक ऐड होगा, सफिक्स ऑफ एल्केन, क्योंकि ये सैचुरेटेड है, उसके लिए हम एन भी जोड़ते हैं। तो इसमें देखिए पहला जो नेम है प्रीफिक्स के साथ में एक नेम आएगा और एक आपका सफिक्स के साथ आएगा, क्योंकि यहाँ पर ये ओ एच जो है प्रीफिक्स में भी लिखा जाता है और सफिक्स में भी लिखा जाता है। तो सबसे पहले हम प्रीफिक्स वाला यहाँ पर लिखने जा रहे हैं। प्रीफिक्स के अकॉर्डिंग अगर हम चलेंगे तो प्रीफिक्स में इसको क्या लिखते हैं, हाइड्रोक्सी। अब प्रीफिक्स में जब लिखेंगे तो इसमें वन जो है वो भी आपको मेंशन करना पड़ेगा, क्योंकि पोजीशन के साथ में प्रीफिक्स और सफिक्स मेंशन किए जाते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा वन हाइड्रोक्सी। देखिए एक आपका नेम क्या होगा, ये होगा वन हाइड्रोक्सी, वन हाइड्रोक्सी। उसके बाद में रूट वर्ड क्या है इसका, सी वन था तो यहाँ हो जाएगा मेथ, और आगे आपका एन भी है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर ये आ गया आपका। अब इसको क्या करेंगे, कंबाइंड कर देंगे। जब कंबाइंड करेंगे तो यहाँ आ जाएगा वन हाइड्रोक्सी मीथेन, ये आपका फाइनल हो जाएगा। अभी ये जो आपका आया है नियम, ये क्या है, ये अकॉर्डिंग टू प्रीफिक्स था। अब हम सफिक्स यूज़ करने वाले हैं, इसका ऑल यूज़ करेंगे तो वहाँ पर भी देखिएगा कैसे होगा। एक तो इसका ये नेम हो गया, ठीक है। दूसरा नेम क्या हो सकता है, इसी में हम यहाँ पर ऊपर इसको मेंशन किए दे रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहले देखिए प्रीफिक्स अगर हमने हमें नहीं लिखना है, मान लिया हमने इसको नहीं लिया है, ऑल वाला हम लिखना चाहते हैं तो ये हम हटा देंगे। इसके बाद में नंबर आता है रूट वर्ड का, तो यहाँ हो जाएगा रूट वर्ड पहले मीथ, मेथ, ठीक है। उसके बाद में एन इसमें लगेगा सफिक्स में, यहाँ हो जाएगा एन एंड ऑल। यहाँ पर देखिए वन भी मेंशन करना होगा क्योंकि ऑल के लिए जो आपका सफिक्स है उसको पोजीशन के साथ मेंशन करना होता है, वन ऑल, ठीक है। यहाँ पर हाइफन भी लगेगा, ये भी ध्यान रखिएगा, दोनों में हाइफन लगेगा। ये आपका है, ये इस तरह से इसको जब कंबाइंड करेंगे तो ये आएगा मीथेन वन ऑल, ये इसका IUPAC हो जाएगा। तो देखिए दो IUPAC हैं, दोनों ही सही हैं, ये भी सही है और ये भी सही है। आपको जो पसंद है दोनों में से कोई भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ट्रिपिकल हो जाता है, बट इजी ये भी है, बिल्कुल वैसे ही आपको करना है। नेक्स्ट एक और एग्जांपल लेते हैं, C S three C S two C S two O H. Number of carbon atom इसमें काउंट करिए कितना आएगा। carbon की काउंटिंग इधर से करेंगे क्योंकि यहाँ पर ये carbon फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ है, ये ओ एच से जुड़ा हुआ है, और यहाँ पर हमेशा ध्यान रखिएगा उस carbon से ही स्टार्ट करिएगा जिससे फंक्शनल ग्रुप जुड़ा होता है। तो यहाँ से करेंगे तो ये कितना आएगा, इसमें तीन carbon एटम आपको मिलने चाहिए, वन टू एंड थ्री। तो यहाँ क्या आ जाएगा, सी थ्री आ जाएगा। सी थ्री के लिए क्या लिखते हैं, प्रोप। फंक्शनल ग्रुप का जो प्रीफिक्स है वो क्या है, प्रीफिक्स इसका होता है हाइड्रोक्सी। सेकेंड प्रीफिक्स सब इसका सफिक्स भी लिख लेते हैं, क्या आएगा इसमें, ऑल, ठीक है। पोजीशंस ओ एच क्या है, वन है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें ये देखेंगे कि ये एल्केन है, एल्कीन है, एल्काइन है। तो एल्केन है, इसमें carbon carbon सारे सिंगल बॉन्ड हैं, तो सफिक्स ऑफ एल्केन ये होता है एन, ठीक है। और इसको हम अरेंज करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्रीफिक्स वाला लिखते हैं या सफिक्स वाला पहले लिख लेते हैं, यहाँ पर हो जाएगा। सबसे पहले सफिक्स में प्रीफिक्स हटा दीजिए, रूट वर्ड सबसे पहले आ जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा मेथ, ओ सॉरी मेथ नहीं होगा, यहाँ पे प्रोप होगा, फिर उसके बाद में प्लस यहाँ पर एन भी लगाया जाएगा सफिक्स। उसके बाद में सफिक्स में ये चीज़ और भी आपकी आ जाएगी, ऑल भी था तो ऑल को पोजीशन के साथ लिखेंगे प्लस वन ऑल। इनको तीनों को कंबाइंड कर देंगे तो हमारा जो फाइनल IUPAC है वो इस तरह से हो जाएगा, प्रोपेन डैश या हाइफन वन ऑल। ये आपका अकॉर्डिंग टू सफिक्स आ गया। अब हम प्रीफिक्स अगर यूज करना चाहें तो प्रीफिक्स में देखिए क्या लिखेंगे। प्रीफिक्स में हाइड्रोक्सी है, हाइड्रोक्सी को वन के साथ लिखेंगे तो यहाँ हो जाएगा वन हाइड्रोक्सी, ठीक है, प्लस उसके बाद में रूट वर्ड, रूट वर्ड आपका क्या है, प्रोप, और फिर सफिक्स क्या है, एन, ठीक है, एल्केन के लिए। इन तीनों को जब कंबाइंड करेंगे तो एक दूसरा नाम बनेगा जो भी, वो भी आपका सही ही होगा, वन हाइड्रोक्सी प्रोपेन, ये आपका IUPAC हो गया, ठीक है। तो इस तरह से इनकी नॉमेनक्लेचर करते हैं, उसको फटाफट नोट कर लीजिए। अब हम यहाँ पर ये देखेंगे कि अभी तक जो, जो भी आपने अभी तक देखे हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में केवल एक ही OH था, यानी कि एक ही फंक्शनल ग्रुप होता था। अब यहाँ पर ऐसे देखेंगे जो कि एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप वाले हैं तो वहाँ पर भी देख लेते हैं, और उसकी पोजीशन भी डिफरेंट हो तो यहाँ पर दो तीन एग्जाम्पल से इनको भी हम क्लियर कर देते हैं। ये आपका एग्जाम्पल होगा थर्ड, जैसे आपका ये कोई कंपाउंड है C S three C H C H two C S three. इसमें देखिए carbon की काउंटिंग आप इधर से करेंगे तो यहाँ पर वन टू थ्री, अभी एक चीज़ में और है, यहाँ पर ओ एच है, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें इधर से अगर काउंटिंग करेंगे तो ये नज़दीक पड़ेगा, तो यहाँ से सही है ये, इधर से ही काउंटिंग करेंगे वन टू थ्री फोर, ठीक है। ऐसे इधर से करते तो वन टू थ्री यानी कि थर्ड पे पड़ता तो ज़्यादा था, इधर से किया तो सेकंड पे पड़ा तो ये पहले है। तो ये प्रेफरेंस देखते हैं कि इधर से नज़दीक पड़ रहा है। अब यहाँ पर जो नंबर ऑफ carbon एटम है कितने हैं आपके, नंबर ऑफ carbon एटम आपके कितने हैं, फोर हैं। तो सी फोर के लिए रूट वर्ड क्या होता है, ब्यूट। प्रीफिक्स इसका क्या है, प्रीफिक्स ऑफ ओ एच ये होता है आपका, उधर इसमें देखिए हाइड्रोक्सी, और सफिक्स इसका क्या है, ये आपका है ऑल, ठीक है। इसकी पोजीशन क्या है, पोजीशन ऑफ ओ एच क्या है यहाँ पर टू है, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे ये ओ एच जो है ये सेकेंड carbon से लगा है, यानी कि जिसको हमने दो नंबर दिया है, ये आपका हो गया। अब इसमें carbon carbon सारे इसमें carbon carbon सिंगल बॉन्ड ही हैं, तो यहाँ पर एक और सफिक्स यूज़ किया जाएगा, यहाँ पर एन हो जाएगा। तो यहाँ पर भी दो दो नाम हम लिखेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, सफिक्स वाला लिख लेते हैं। सफिक्स में क्या होगा, सबसे पहले रूट वर्ड लिखेंगे। रूट वर्ड क्या है, ब्यूट है, प्लस एन लगेगा इसमें, प्लस यहाँ पर पोजीशन के साथ में सफिक्स लिखा जाएगा ये वाला, ठीक है। सफिक्स के अकॉर्डिंग, यानी कि जो फंक्शनल ग्रुप है उसके सफिक्स के अकॉर्डिंग ये आपका Nomenclature हम कर रहे हैं। तो इसमें जो आपका IUPAC आएगा वो क्या आएगा, ब्यूट प्लस एन यानी कि ब्यूटेन, उसके बाद टू ऑल, ये आपका IUPAC हो गया, ठीक है। ऐसे ही प्रीफिक्स का अगर हम इसमें मेंशन करते हैं टर्म तो क्या आएगा, देखिए इसको भी हम क्या करेंगे, इसके साथ मेंशन करेंगे, यहाँ हो जाएगा टू हाइड्रोक्सी, उसके बाद प्लस ब्यूट, और ये जो सफिक्स है इसका ये एन, तो यहाँ हो जाएगा। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, या तो आप ऑल में लिखिएगा या हाइड्रोक्सी में लिखिएगा, दोनों में से कोई एक ही लिखा जाता है, दोनों नहीं लिखे जाते हैं, हमेशा ध्यान रखिएगा। तो ये आ जाएगा आपका टू हाइड्रोक्सी ब्यूटेन, करेक्ट, ये आपका IUPAC हो गया। ऐसे ही एक और एग्जांपल लेते हैं जिसमें दो आपके या दो से ज़्यादा OH ग्रुप हों, जैसे आपका ये कंपाउंड है C S three C H C S two, ये देखिए इसमें कितने OH हैं, तीन OH हैं। तो सबसे पहला जो काम है हमारा वो carbon की काउंटिंग करना ही है, चाहे आप इधर से करिए या इधर से करिए, सभी पर OH लगा हुआ है तो दोनों तरफ से सही है। वन टू एंड थ्री, इसमें तीन carbon है, तो तीन carbon के लिए हम क्या लिखते हैं रूट वर्ड सी थ्री के लिए प्रोप, ठीक है। प्रीफिक्स क्या है, OH का प्रीफिक्स है आपका हाइड्रोक्सी, और सफिक्स क्या है, सफिक्स है इसका ऑल। पोजीशन क्या है इसमें, देखिए तीन पोजीशन है, तो तीनों को आपको मेंशन करना होगा, वो भी कॉमा के साथ में। कितनी है, वन कॉमा टू कॉमा थ्री, तीनों लिखनी पड़ेंगी। अब देखिए इसमें carbon से carbon जो है केवल सिंगल बॉन्ड के थ्रू ही अटैच है, डबल बॉन्ड नहीं आया है, तो एक और इसमें सेकेंड सफिक्स होगा एल्केन का, क्या हो जाएगा एन। अब यहाँ पर मेंशन करते हैं एक एक करके। सबसे पहले क्या करेंगे, सफिक्स वाला यूज़ करते हैं, तो सफिक्स वाले केस में रूट वर्ड पहले, फिर सफिक्स, क्योंकि प्रीफिक्स हमें नहीं लिखना है इस बार। तो यहाँ क्या होगा, सबसे पहले रूट वर्ड, रूट वर्ड क्या है आपका प्रोप प्लस, उसके बाद में ये सफिक्स एल्केन वाला एन प्लस, उसके बाद ये तीनों पोजीशंस आपको लिखनी है one comma two comma three hyphen. उसके बाद देखिए तीन बार ये आया है, तो यहाँ पर ये टेबल भी आप यूज़ करेंगे। तो यहाँ जब रिपीटिशन आपका थ्री टाइम्स है तो उसके लिए क्या लिखेंगे, ट्राई, और यहाँ क्या हो जाएगा ऑल, ठीक है, ट्राई ऑल, ठीक है। तो इनको सबको जब कंबाइंड करेंगे तो एक नया IUPAC बनेगा या एक IUPAC नेम क्रिएट होगा, जिस, जिसको इस तरह से लिखेंगे प्रोपेन हाइफन, ठीक है, वन कॉमा टू कॉमा थ्री। अब देखिए ये सारे वर्ड्स न्यूमेरिक्स हैं, न्यूमेरिक मतलब डिजिट्स हैं, तो डिजिट्स के बीच कॉमा लगाया और डिजिट एंड वर्ड के बीच में हाइफन लगाया। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर ये छूट गया तो भले ही पूरा आपका गलत सही हुआ IUPAC काट दिया जाएगा। यहाँ हो जाएगा ट्राई ऑल। तो ये IUPAC जो आपका नेम है ये अकॉर्डिंग टू सफिक्स ऑफ फंक्शनल ग्रुप है। अब हम प्रीफिक्स यूज़ करके देखेंगे, उसमें दूसरा एक और नेम बनेगा। तो यहाँ देखते हैं, सबसे पहले आएगा one comma two comma three tri hydroxy, okay, tri hydroxy, क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोक्सी इस बार हम प्रीफिक्स लिख रहे हैं OH का। उसके बाद प्लस यहाँ आ जाएगा प्रोप, क्योंकि तीन carbon थे इसमें, प्लस एन। इनको तीनों को जब कंबाइंड करेंगे तो एक नेम बनेगा, उसको इस तरह से लिखा जाएगा one comma two comma three tri hydroxy प्रोपेन। ओके, ये आपका हो गया। तो इस तरह से इसका IUPAC करते हैं। आई थिंक जो भी आपके डिफरेंट टाइप ऑफ IUPACs हैं एल्कोहल्स के, वो बहुत आसान हो जाएंगे अगर इतना आप समझ गए हैं तो उसको नोट कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। और बाकी जो रेस्ट आपके compounds हैं, जो आपके ग्रुप्स हैं, जैसे आपका एल्डिहाइड है, कीटोन है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये तीन आपके रह गए हैं, और एक आपका organic nomenclature of cyclic compound भी रह गया है। तो उसको हम क्या करेंगे, उसको हम वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो तब तक के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।